नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूज पियार रियसना आपके साथ है बड़ी जानकारी हम आपके सामने लेकर आए हैं अगर आपने अभी तक अपने बैंक का काम नहीं निपटाया है या फिर कोई ऐसे काम है जो आपको निपटाने है तो उसे आज ही पूरा कर ले त्योंकि फिलाल चार दिनों तक तो बैंक टोटली बंद रहेंगे लेकिन उसके बाद भी पटना में आप बैंक काम पूरा नहीं कर पाएंगे एक दो दिन के बाद फिर पूरी तरह से बैंक और बंद रहेंगे तो लगभग चार एपरिल तक यह चलता रहेगा तो पूरे डीटेल में हम आपको बताएं तो कल यानि कि शनिवार को चौथा शनिवार है जिसको लेकर बैंक्स तो बंद हैं रभिवार को अफकास होता है हम सबको पता है तो बैंक्स बंद रहेंगे इसके लाबा 29 और 30 को होली की छुट्टी दी गई है और इस इस तरह से इस महां से 27-30 मांच तक बैंक बंद रहेंगे वही 31 मांच से पुना बैंकिंग से वाए मिलेगे लेकिन 31 मांच को कलोजिंग डे होने की कारण आम लोगों के लिए का काम उ00 दिन नहीं हो पाएगा 1 अप्रेइल को भी बैंक अपना सराना हिसाब किताब का का काम करेगा जिसकी वेसे आम नागरिकों के लिए बैंक खुला नहीं होगा दो अपरेल को गुड़ फ्राइडे की छुट्टी है और तीन एपरेल शनिवार को एक दिन के लिए आम लोगों के लिए खुलेंगे केवल शनिवार को यानि कि तीन एपरेल को और इसके अगले ही दिन एक दिन एपरेल को और रिवार का अबकाश है तो के वल एक दिन यानि कि तीन एपरिल को बैंक खुलेंगे 31 मार्च को दिन के लिए रखने वह भी आम नागरिकों के लिए नहीं खुलेंगे एक अपरिल को बैंक अपने हिसाब किताब करेंगा तो बहुत लंबी चुटी है 9 दिन लगभग जो हैं बैंक्स बंद रहने वाले हैं तो चुकि जनता को काफी issues होते हैं बैंक्स बंद होना चे वो भी 9-9 दिन बैंक बंद होना तो एक बड़ा मुद्दा है तो इसके लिए आप सभी जो भी अभी तक बैंक काम उन्हों आपने नहीं निप्टाया है तो जल काम नागरिकों की काम नहीं करवाए जाएंगे फिल्हाल इस वीडियो में इतना ही जुड़ी जानकारियों के लिए आप दिन भर हमारे साथ बने रहे सकते हैं वहीं अगर हम बात करें आज बहार बंद का आवाहन क्या गया है तस्वीर लाइफ फिटिज हम आपको ग्राउ सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद